ओके, तो आज की इस video में आपको दिखाने वाला हूँ इस तरीके का H D R C C video जो कैसे एडिट कर सकते हो inshot app में। और मैं आपको सबसे सिंपल तरीका बताने वाला हूँ जिसकी हेल्प से आप तुरंत इस तरीके का H D R C C editing कर पाओगे। तो बिना टाइम वेस्ट के ट्यूटोरियल को स्टार्ट कर लेते हैं।
So H D R C C video editing हम करने वाले हैं inshot app में। तो सबसे पहले inshot को ओपन कर लेते हैं एंड वीडियो को हमें एडिट करना है तो वीडियो वाले सेक्शन के ऊपर जाएंगे, then new के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे फोटो एंड वीडियो का सेक्शन मिलता है। तो वीडियो के ऊपर क्लिक करके जस्ट अपनी वीडियो को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद कर देना है डन। तो आप देख सकते हो हमारी वीडियो यहाँ ऐड हो चुकी, बिल्कुल नॉर्मल सी वीडियो है, ना इसमें HDR इफेक्ट है और ना ही वो वाला जो कलर्स हैं वो वाले हैं, ठीक है। तो दोनों में आपको दिखाता हूँ कैसे एडिट किया जाता है। बट सबसे पहले यहाँ पे ये जो बैकग्राउंड ब्लर ब्लर है उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। तो उसे ठीक करने के लिए आप कैनवास के ऊपर आना एंड अपनी वीडियो का रेशियो को आप सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। एक ये तरीका है, दूसरा ये तरीका है कि आप यहाँ से इसका जूम को इंक्रीज कर दोगे तो ये भी सही हो जाएगा, ठीक है। बट ये नाइन इस टू सिक्सटीन मतलब कि जो रेशियो होता है उसमें सेट करने वाला तरीका ज़्यादा सही होता है। सो इसे सेलेक्ट करके जस्ट यहाँ पे हम इसे डन कर देंगे तो आप देख सकते हो ब्लर वाला जो प्रॉब्लम था वो हट चुका, ठीक है। एडिटिंग हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमें अपनी वीडियो को ब्लर करना होगा। तो ब्लर करने के लिए आप बैकग्राउंड के ऊपर आना एंड यहाँ पे आपको तीन चार ब्लर स्ट्रेंथ दिख रहे होंगे, ठीक है। आप जस्ट थर्ड वाले को सेलेक्ट करना और अपनी वीडियो को पकड़ के जस्ट आपको कर देना है नीचे, देन आपको करना है डन और आप यहाँ देख सकते हो ये ब्लर हो चुका है, ठीक है। इस ब्लर वीडियो की हमें ज़रूरत पड़ेगी इसलिए हम इसे ब्लर कर लेंगे एंड उसके बाद जस्ट यहाँ से इसे हम एक्सपोर्ट करेंगे। तो मैं वीडियो को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ और उसके बाद जस्ट यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेंगे, ठीक है। मतलब कि सबसे फर्स्ट स्टेप क्या होगा कि हमें ब्लर करना है और उसे कर लेना है एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट कर लेने के बाद जस्ट यहाँ बैक करना है और यहाँ पे बैक करते हुए जस्ट हम इसे नॉर्मल सी जो हमारी वीडियो थी उस वाले स्टेप तक हमें आ जाना। मीन्स आप देख सकते हो ये नॉर्मल सी वीडियो आ गई। अब उसके बाद जो अभी हमने ब्लर किया उसे हमें यूज़ करना है। तो PIP के ऊपर क्लिक करके जस्ट अपनी वीडियो को आपको सेलेक्ट कर लेना जो भी आपने ब्लर किया और उसके बाद यहाँ पे फुल स्क्रीन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। देन यहाँ पर स्क्रॉल करोगे तो आपको एक ब्लेंड का ऑप्शन मिलेगा, इससे ब्लेंड के ऊपर आपको जाना है और यहाँ से सेलेक्ट करना है डिफरेंस को। डिफरेंस को आपको सेलेक्ट कर लो, देन उसके बाद इसे करना है कम, ठीक है। इतना कम आप करना जिसमें लगने लगे कि हाँ H D R effect apply हो चुका है। और आप देख सकते हो ये 57 में या फिर 60 के अप्रॉक्स में HDR इफेक्ट हमें मिल जाता है। तो इतना हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद इसे कर देंगे done. But H D R effect apply होने के कारण आप देख पा रहे हो इसका ब्राइटनेस थोड़ा कम हो चुका है, ठीक है। तो उसे सही करने के लिए जस्ट PIP के ऊपर क्लिक करके फोटो वाले सेक्शन के ऊपर जाएंगे एंड यहाँ से एक वाइट इमेज को सेलेक्ट करेंगे। मैं डिस्क्रिप्शन में इस वाइट इमेज का लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से इसे गेन कर सकते हो। देन उसके बाद इसका भी ब्लेंडिंग हमें चेंज करना होगा, तो जस्ट यहाँ पे ब्लेंड के ऊपर आएंगे एंड इसको ओवरले सेलेक्ट कर लेंगे। देन आप यहाँ से देख सकते हो ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हो, जितना आपको रिक्वायर्ड होगा आप उतना सेलेक्ट करके जस्ट डन कर लेना, ओके।
एंड अगर आप यहाँ पे नोटिस करो तो थोड़ा सा फेस में एरर आ रहा है, तो हम क्या करेंगे ना, ये जो हमने नॉर्मल वाला ऐड किया था ब्लर वाला, उसका ब्लेंड को थोड़ा सा आप कम कर देना। देन उसके बाद वाइट के ऊपर आप क्लिक कर दोगे तो देख सकते हो बिल्कुल perfect H D R effect apply हो चुका। अब इन दोनों का जो ड्यूरेशन होगा वो पूरा वीडियो के लास्ट तक कर देते हैं। देन उसके बाद आप देख सकते हो ये कंप्लीट हो चुका। अब यहाँ पे हमें जस्ट कलर से गेन करना है, ठीक है। तो वो कलर लाने के लिए आपको अपना ओरिजिनल वाला जो वीडियो है इसके ऊपर क्लिक करना है और जस्ट यहाँ पे फिल्टर का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके एडजस्ट के ऊपर जाना है। टिंट को आपको जस्ट यहाँ पे थोड़ा सा इंक्रीज करना है, सेचुरेशन को थोड़ा सा इंक्रीज करना है एंड यहाँ पे आपको एक कलर्स का ऑप्शन मिलेगा, इस कलर के ऊपर जाना होगा और इसे पकड़ के जस्ट इंक्रीज करना है एंड इसे भी यहाँ से इंक्रीज करना है, ठीक है। इन दोनों को इंक्रीज करके जस्ट आप कर दो डन। देन यहाँ पे आपको एक शार्पन का ऑप्शन मिलेगा, इसे भी इंक्रीज कर देना है एंड सेचुरेशन को मैं थोड़ा सा और इंक्रीज करना चाहूँगा एंड टिंट को भी। देन उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे ये वाला कलर्स भी आ चुके हैं हमारी वीडियो के ऊपर, तो बिल्कुल सेम एडिट हो गया। बट इसे फाइनल टच देने के लिए हम अलाइट मोशन का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसे सेव कर लेते हैं। आप देख सकते हो एडिटिंग हो चुकी, बस इसे फाइनल टच देने के लिए हम जस्ट अलाइट मोशन का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये कन्वर्ट हो जाए मीन्स एक्सपोर्ट। देन उसके बाद हम अलाइट मोशन को ओपन कर लेते हैं। अब अलाइट मोशन को ओपन करने के बाद हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। तो सिंपली से हमें प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करके जस्ट यहाँ से अपनी वीडियो की रेशियो को सेलेक्ट करके क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। और उसके बाद प्लस वाले बटन के ऊपर टैप करेंगे, मीडिया के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ सिक्स डॉट के ऊपर क्लिक करके अभी जो हमने वीडियो को एक्सपोर्ट किया था उसे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। क्लिक करोगे सेलेक्ट हो जाएगा। देन प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और ये ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी वीडियो ऐड हो चुकी। अब उसके बाद इसमें आपको सिंपल से काम करना है, वीडियो के ऊपर क्लिक करना है एंड इफेक्ट वाले ऑप्शन के ऊपर जाके ऐड इफेक्ट के ऊपर क्लिक करके जस्ट अदर में आप जाना और यहाँ से चैनल रैंप एक ऑप्शन मिल रहा होगा, इसे सेलेक्ट करके जस्ट स्टैंडर्ड सेटिंग को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद जस्ट एक क्लिक आपको करना है, ये जो बी वाला रॉ है ना इसमें आना और इसे जी सेलेक्ट कर देना एंड जस्ट आप यहाँ से बैक करोगे तो देख सकते हो बिल्कुल सेम कलर्स आ चुके हैं। जस्ट थोड़ा सा हमें सेचुरेशन इंक्रीज करना होगा तो इफेक्ट वाले सेक्शन के ऊपर जाते हैं, हेड इफेक्ट के ऊपर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे कलर एंड लाइट वाले सेक्शन में जाओगे तो यहाँ पे आपको सेचुरेशन देखने को मिल जाएगा। तो इसके ऊपर क्लिक करके इसे जस्ट स्टैंडर्ड सेटिंग में सेलेक्ट करके इसका सेचुरेशन को यहाँ से हम इंक्रीज कर देंगे एंड उसके बाद आप देख सकते हो बिल्कुल सेम रिजल्ट हमारा यहाँ पे आ जा रहा है। तो इस तरीके से करके इस टाइप की वीडियो को हम एडिट कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अब क्रिएट हो गया है तो सेव करने के लिए एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करके जस्ट यहाँ से एक्सपोर्ट कर ही सकते हैं। ओके, तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।